निफ्टी और सेंसेक्स नए हाई पर हाई लगा रहे हैं और बहुत सारे ऐसे stocks हैं जो 52 वीक हाई पर ट्रेड कर रहे हैं। और ऐसे में रिटेल इन्वेस्टर एक गलती ये करते हैं कि जो stocks 52 वीक हाई पर ट्रेड कर रहे हैं या ऐसे stocks जिनमें कुछ समय से रैली देखने को मिल रही है, जैसे रेलवे stocks या पीएसयू stocks, उनमें एंट्री कर लेते हैं, जबकि कभी भी भागते हुए stocks को चेज नहीं करना चाहिए। तो ऐसे में इन्वेस्टर्स के मन में एक प्रश्न ये आता है कि क्या कुछ ऐसे भी stocks हैं जो 52 वीक हाई से दूर हैं और जहां रिटर्न के मौके बन सकते हैं। तो आज हम इस वीडियो में तीन ऐसे stocks के बारे में बात करेंगे जिन्होंने अपने अच्छे क्वार्टरली रिजल्ट्स डिलीवर किए थे, लेकिन फिर भी उनके शेयर्स में अभी तक कोई तेजी देखने को नहीं मिली है, या कहें वो अपने 52 वीक हाई से अभी भी काफी दूर हैं। लेकिन हाँ दोस्तों, इसे आप किसी भी तरह से बाइंग या सेलिंग रिकमेंडेशन की तरह मत लीजिएगा। मैं इस वीडियो के माध्यम से आपसे अपने द्वारा की गई रिसर्च शेयर कर रहा हूँ। तो आपको इन stocks को अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करना है, उसके बाद उनकी परफॉर्मेंस को ऑब्जर्व करना है। तो पहला स्टॉक जिसकी हम बात कर रहे हैं वो है ROUTE MOBILE. साढ़े आठ हजार करोड़ की मार्केट कैप वाली ये कंपनी का स्टॉक अभी फिलहाल तेरह सौ पचास रुपए पर ट्रेड कर रहा है, जबकि इस पूरे साल में ROUTE MOBILE ने 25% के नेगेटिव रिटर्न दिए हैं। मतलब कि अगर जनवरी 2022 में आपने इस कंपनी के शेयर में सौ रुपये निवेश किए होते तो आज उसकी वैल्यू पिचहत्तर रुपये रह गई होती। इस बार कंपनी ने बहुत ही अच्छी क्वार्टरली रिजल्ट्स पेश किए थे। अगर आपने इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स का वीडियो नहीं देखा तो उसका लिंक ऊपर आई बटन में या नीचे Description बॉक्स में मिल जाएगा, आप उसे जरूर देखिए। और रिजल्ट्स के बाद कंपनी के शेयर में कोई तेजी देखने को नहीं मिली है, तो हो सकता है कि आने वाले दिनों में इसमें तेजी बने। बाकी अगर आप इसका मैक्सिमम चार्ट देखेंगे तो अभी तक कंपनी ने लगभग 40% के रिटर्न दिए हैं। हमारी इस लिस्ट में अगली कंपनी है mtartechnologies। पाँच हजार करोड़ से कम की मार्केट कैप वाली ये कंपनी एक स्मॉल कैप कंपनी है। फिलहाल इस कंपनी का स्टॉक एक हजार छह सौ रुपए पर ट्रेड कर रहा है, जबकि जनवरी 2022 से इस कंपनी ने 35% के नेगेटिव रिटर्न दिए हैं। और अगर आप इसका मैक्सिमम चार्ट देखेंगे तो सत्तावन परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए हैं इस कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स को। इस लिस्ट में आखिरी कंपनी है latent view. साढ़े सात हजार करोड़ की मार्केट कैप वाली इस कंपनी का आईपीओ पिछले ही साल आया था और ये अब तक का सबसे ज्यादा सब्सक्राइब होने वाला आईपीओ था और यही कारण था कि इसकी बम्पर लिस्टिंग हुई थी। लेकिन जैसे जैसे मार्केट में गिरावट शुरू हुई, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स ने इसमें प्रॉफिट बुकिंग की और ये शेयर गिरकर तीन सौ रुपए के लेवल तक आ गया था, जबकि ऑल टाइम हाई से अभी भी ये शेयर छियालीस परसेंट डाउन है। और इन तीनों ही कंपनियों के क्वार्टर टू के रिजल्ट्स का लिंक आपको नीचे Description बॉक्स में मिल जाएगा, ताकि आप जिस भी कंपनी में इंटरेस्टेड हों उसका रिजल्ट देख सकें, तो उसे मिस मत कीजिएगा। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो और आपके स्टॉक को लेकर ज़्यादा कॉन्फिडेंट है, हमें comment जरूर कीजिएगा। अगर आप चाहते हैं कि हम इसका पार्ट टू भी लेकर आएं तो भी आप हमें comment कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों को, ताकि वो भी स्टॉक मार्केट और INVESTING के बारे में जान सकें। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी वीडियोज आपसे मिस ना हो। मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए स्टे इन्वेस्टेड।